Hello students, welcome to engineering mathematics. आज हम पढ़ेंगे Laplace inverse का एक और क्वेश्चन, पर इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे with the help of convolution theorem. ठीक है, तो क्वेश्चन है हमारा find Laplace inverse of s plus three divided by s square plus six s plus thirteen whole square. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को मैं ऐसे स्टार्ट करूंगा, सोल्यूशन। सोल्यूशन में मैं इसको ऐसे लिखूंगा, देखो इसका मुझे लाप्लास निकालना है ना, Laplace inverse ऑफ, मैं ऐसे लिखूंगा Laplace inverse of s plus three divided by s square plus six s plus thirteen whole square, bracket को करते हैं बंद। देखो इस चीज़ को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ ना, Laplace inverse of s plus three divided by denominator में देखो यहाँ पे एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, ठीक है, तो इसको मैं रीराइट कर सकता हूँ by s plus one whole square, ठीक है, प्लस या s plus three whole square plus two whole square, और यहाँ पे स्क्वायर है तो हम भी स्क्वायर लगाते हैं, ठीक है, स्क्वायर, और ब्रैकेट को करते हैं बंद। ठीक है, अब इस चीज़ को मैं कैसे लिख सकता हूँ, मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ Laplace inverse of s plus three divided by ये जो है इसका स्क्वायर है, मतलब ये दो बार है, ठीक है, तो इसको मैं लिख सकता हूँ s plus three whole square plus two square into one divided by s plus three whole square plus two square, और ब्रैकेट को करता हूँ बंद, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर था, दो बार था ये, ठीक है, इसलिए मैंने इसको अलग अलग लिखा। अगर आप इसको फिर से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको यही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से तो ये करने का मेरा मकसद क्या था, बस इतना ही था कि इसको इस फॉर्म में लाना, which is equal to Laplace inverse of f of s into g of s, ठीक है। अब मैंने इसको इस फॉर्म में क्यों लाया, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया we will solve this problem by convolution theorem. एक तो वो शॉर्ट होता है, ठीक है, और उसमें पार्शियली फैक्टराइज जब हम निकालते हैं, ठीक है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, तो उस टाइम को एलिमिनेट करने के लिए हम इसको convolution theorem से सॉल्व करेंगे। Now what's convolution theorem आपको मैंने बताया है, मैं फिर से बताऊंगा। Suppose if convolution theorem states that if sorry Laplace inverse of f of s is equal to f of t, ठीक है, and Laplace inverse of g of s is equal to g of t, then देन यहाँ पे मैं लिखता हूँ Laplace inverse of f of s into g of s is equal to integral from 0 to t f of u into g of t minus u du, ठीक है। तो इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को इस फॉर्म में लाया, ठीक है। अब इस क्वेश्चन का जो है, इस क्वेश्चन का, इस फॉर्म का जो है लाप्लास क्या है, Laplace inverse है from zero to T f of u g of t minus u, ठीक है। पर उससे पहले मैं क्या करूंगा, मैं एफ ऑफ एस को Laplace inverse इंडिविजुअली लगाऊंगा, एफ जी ऑफ एस को Laplace inverse इंडिविजुअली लगाऊंगा, ठीक है। वहाँ से मुझे एफ ऑफ टी और जी ऑफ टी मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं पहले वही करता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ also Laplace inverse of f of s। अब हमने एफ ऑफ एस को क्या कंसिडर किया है यहाँ पे, इसके साथ इसको मैच करेंगे, ठीक है। एफ ऑफ एस ये है एस प्लस थ्री, तो मैं ऐसे लिखूंगा Laplace inverse of s plus three divided by s plus three whole square plus two square, ठीक है। तो इसका Laplace inverse कितना है, देखो this is in the form of, मैंने आपको फॉर्मूलाज में पढ़ाया है, ठीक है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके चेकआउट करो, ठीक है। तो Laplace inverse of s divided by s square plus a square होता है बराबर कॉस ए टी, ए की जगह पे यहाँ पे टू है तो कॉस टू टी, ठीक है। पर यहाँ पे अगर देखो Laplace inverse of s divided by s square plus a square है कॉस टू टी, ठीक है, पर यहाँ पे एस के साथ प्लस थ्री है, इसका मतलब है कॉस के साथ एक और फंक्शन मल्टीप्लाइड होगी, ठीक है, जो हमारे एस को एस प्लस थ्री बना रहा है, ठीक है, वो वाली फंक्शन होगी e power minus three t by first shifting property, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे लिखता हूँ e power minus three t, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप लिख सकते फर्स्ट शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, ठीक है, लिखोगे ठीक है, नहीं लिखोगे वेल एंड गुड, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए इसको कॉस टू टी को, जो कॉस टू टी का एस है इसीलिए प्लस थ्री बन रहा है, एस प्लस थ्री, यहाँ पे भी एस है, यहाँ पे भी एस प्लस थ्री बन रहा है, क्योंकि कॉस टू टी के साथ हमारे e power minus three t multiplied है, ठीक है। तो this is from the first shifting property, ठीक है। अब सिमिलरली यहाँ पे जी ऑफ टी का भी निकालता हूँ मैं, ठीक है। So Laplace inverse of g dash t मतलब जी ऑफ एस, और यहाँ पे जो ये फंक्शन मिली है, जब हम लाप्लास लगाते हैं किसी फंक्शन में तो हमें एफ ऑफ एस मिलता है, अगर हम उस फंक्शन का एफ ऑफ एस का Laplace inverse लगाए तो हमें वापस एफ ऑफ टी मिल जाएगा। तो इस फंक्शन का मैं नाम रखूँगा एफ ऑफ टी, आसान है ना, एफ ऑफ टी। और लाप्लास अब हम एफ ऑफ, अब हम जी ऑफ एस का निकालते हैं वैल्यू इसका, ठीक है। तो जी ऑफ एस किसका है, Laplace inverse of g of s is Laplace inverse of g of s, हमने इसको माना है, ठीक है, one divided by S plus three whole square plus two square, ठीक है, दैट्स इक्वल टू, देखो Laplace inverse of one divided by S square plus A square होता है बराबर साइन ए टी, ठीक है। तो ए की जगह पे क्या है, two t divided by two, ठीक है। अब यहाँ पे भी एस के साथ प्लस थ्री है, तो इसका मतलब है यहाँ पे भी एक और फंक्शन मल्टीप्लाइड होगी साइन के साथ, जो हमारे एस को एस प्लस थ्री बना रहा है, ठीक है। तो उस फंक्शन का आपको पता ही है नाम क्या है, e power minus three t by first shifting property. तो यहाँ पे भी e power minus three t sine के साथ मल्टीप्लाइड है। और देखो यहाँ पे हमने f of sorry g of s में Laplace inverse लगाया, हमें एक दूसरी फंक्शन मिली, उस फंक्शन का हम नाम रखते हैं g of t. So this is g of t. अब देखो एफ ऑफ टी भी मिल चुका है, जी ऑफ टी भी मिल चुका है, ठीक है। अब इन वैल्यूज़ को इस फॉर्मूला में पुट करके हमें इस फंक्शन का Laplace inverse आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए करते हैं फिर Laplace inverse of s plus three divided by s square plus six s plus thirteen whole square is equal to किसके बराबर होता है, by convolution theorem it's equal to integral from zero to t f of u. देखो फॉर्मूला में एफ ऑफ यू है, ठीक है, हमें क्या मिला है एफ ऑफ टी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जहाँ पे भी टी है इस फंक्शन में, ठीक है, उसको हम यू लिखते हैं, तो उससे क्या हो जाएगा, ये ये जो कंडीशन है सेटिस्फाई हो जाएगी, मतलब यू आ जाएगा इसमें, ठीक है। तो जहाँ पे भी एफ ऑफ टी में टी है वहाँ पे हम यू लिखते हैं ताकि इसको एफ ऑफ यू बनाया सके, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा e power minus three t है तो यू लिखूंगा मैं, ठीक है, into cos two t two u लिखूंगा मैं, ठीक है, into g of s into g of t minus u. अब हमारे पास है जी ऑफ टी, ठीक है, पर फॉर्मूला में हमें बनाना है g of t minus u, तो जहाँ पे भी टी होगा यहाँ पे, वहाँ पे हम टी माइनस यू लिखेंगे, ठीक है। तो e power minus three t है, e power minus three t है तो टी माइनस यू लिखेंगे, ठीक है, into sine two t divided by two है, तो इसके बदले क्या लिखूंगा मैं, sine two t minus u, है ना, क्योंकि जहाँ पे भी टी है वहाँ पे टी माइनस यू लिखना है, डिवाइडेड बाई टू, ग्रेट, फिर आ जाएगा डी यू, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अब मैं यहाँ पे ऐसे भी लिख सकता हूँ ज़ीरो टू टी, देखो यहाँ पे टू है तो टू को बाहर निकालते हैं, मतलब वन बाई टू है यहाँ पे, वन बाई टू, इसको इंटीग्रल के बाहर लगाते हैं, ठीक है, ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। बचा क्या यहाँ पे e power minus three u, तो मैं एक और स्टेप लिखता हूँ, e power minus three u, यहाँ पे क्या है e power minus three t into e power three u, ठीक है, है ना आसान। अब देखो यहाँ पे क्या बचा, cos two u into sine two t minus u, फिर है डी यू हमारा। देखो यहाँ पे e power minus three into t minus u था, ठीक है, इसको मैंने क्या किया, दो, दो टर्म्स में मैंने इसको स्प्लिट किया, e power minus three t into e power three u. अब आप बोलोगे ये कैसे आएगा, देखो व्हेन बेसेस आर सेम, ठीक है, पावर्स गेट एडेड, ठीक है, तो ये बन जाएगा हमारा e power minus three t plus three u, which implies e is equal to, देखो माइनस थ्री को हम कॉमन निकालते हैं, अंदर बचेगा थ्री और माइनस यू, वो है ना यहाँ पे, तो इसका मतलब है इसके बदले मैं लिख सकता हूँ e power minus three t into e power three u, ठीक है। तो इसको करते हैं यहाँ पे रब। तो क्या करूँगा मैं, देखो अब यहाँ पे व्हेन बेसेस आर सेम, ये वाला और ये वाला term, when bases are same powers get added, e power one हो, ई पावर जीरो हो जाएगा, ई पावर जीरो वन होता है। इस e power minus three t को मैं इंटीग्रल के बाहर लिखता हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम integration with respect to u कर रहे हैं, तो इसमें तो यू है ही नहीं कहीं पे, ठीक है, तो ये एज ए कांस्टेंट बिहेव करेगा और कांस्टेंट को मैं इंटीग्रल के बाहर लिखूंगा, ठीक है। तो इसको मैं करता हूँ पहले रब, ठीक है। तो मैं इस e power minus three t को बाहर निकालता हूँ, ये बन जाएगा one divided by two e power minus three t. Integral के अंदर क्या रहेगा, e power minus three u और e power three u. When bases are same powers get added, ये हो जाएगा e power zero, e power zero one होता है और one into this will be this function. तो फाइनली क्या आ जाएगा, zero to t cos two u sine two t minus two u. कुछ नहीं किया, टू को दोनों टर्म से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं इसको बना सकता हूँ two cos A sine B, ठीक है, क्योंकि वो फॉर्मूला बनती है ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड करना पड़ेगा। जो ये डिवाइड मैंने टू से किया इसको मैं इंटीग्रल के बाहर लिखता हूँ, ये इस टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये बन जाएगा वन डिवाइडेड बाई फोर, ठीक है, e power minus three t है ना, ये टू तो कट हो गया ऑलरेडी। अब यहाँ पे क्या है, integral from zero to t. अब देखो two cos A sine B किसके बराबर होता है, sine A plus B, A क्या है यहाँ पे टू you, ठीक है, two u plus two t minus two u, ठीक है, तो टू you to you आपस में कट हो जाएगा, बच जाएगा टू टी।
Sine A plus B minus sine A minus B. तो ए माइनस बी में क्या आ जाएगा, फोर टी मतलब four u minus two T, ठीक है। ये ब्रैकेट बंद करते हैं, इसको लिखते हैं डी यू, ठीक है। यहाँ तक आसान है ना, क्योंकि यहाँ पे मैंने आइडेंटिटी क्या यूज़ की, two cos A sine B होता है बराबर sine A plus B minus sine A minus B, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना, इसको मैं यहाँ पे करता हूँ बराबर। देखो यहाँ पे आ जाएगा वन डिवाइडेड बाई फोर, ठीक है, e power minus three T. अब जब मैं इसको इंटीग्रेट करूँगा, देखो साइन टू टी है, हम विद रेस्पेक्ट यू के कर रहे हैं इंटीग्रेट, ठीक है। तो साइन टू टी जो है इसमें यू है ही नहीं, तो it will behave as a constant. Constant जो है इंटीग्रल के बाहर मैं लिखूंगा, ठीक है। तो इसको मैंने लिखा इंटीग्रल के बाहर, ठीक है। बचा क्या अंदर वन, वन का integration with respect to u होता है यू, ठीक है। तो ये फाइनली बन जाएगा मेरा यू और इसके साथ साइन टू टी है, है ना, माइनस साइन, साइन का डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, माइनस कॉस, ठीक है। तो ये हो जाएगा cos four u minus two T, ठीक है, डिवाइडेड बाई फोर, और ये बन जाएगा मेरा प्लस, ठीक है। और यहाँ पे लिमिट्स क्या है, zero to T, zero to T, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो है वन डिवाइड बाई फोर ऐसे ही रहेगा, है ना। अब देखो ये जो फोर है ना, ये फोर, ये फोर मैं इंटीग्रल के यहाँ से मैं बाहर निकालता हूँ, सिक्सटीन हो जाएगा, है कि नहीं, sixteen, one divide by sixteen e power minus three T. और जब मैं यहाँ पे यू की जगह पे टी पुट करूँगा तो ये बन जाएगा t four t sine two t, ठीक है, plus cos four t minus two t two t. तो ये तो हुआ अपर लिमिट, ठीक है, upper limit minus lower limit. Lower limit में क्या हो जाएगा, लोअर लिमिट में यू की जगह पे ज़ीरो हो जाएगा, तो ये वाली टर्म ज़ीरो हो जाएगी, प्लस ज़ीरो प्लस कॉस, देखो ये वाली टर्म ज़ीरो हो जाएगी, और कॉस माइनस टू टी क्या होता है, कॉस टू टी, ठीक है। तो इसको मैं लिखूंगा कॉस टू टी, इसको बंद करते हैं और ब्रैकेट को करते हैं क्लोज, ठीक है। अब ये काफ़ी ज़्यादा आसान है। अब ये हो जाएगा हमारा one divide by sixteen e power minus three t. अब देखो यहाँ पे इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते, four t sine two t plus cos two t, यहाँ पे आ जाएगा माइनस कॉस टू टी, प्लस कॉस टू टी और माइनस टू टी आपस में कट हो जाएंगे, ठीक है। बचेगा क्या, वो मैं शायद इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ, ठीक है, ऊपर बचेगा क्या, one divide by sixteen, one divide by sixteen e power minus three t, ठीक है, और अंदर क्या बचेगा ब्रैकेट के अंदर four t sine two t, four t sine two t, ठीक है। फोर जो है फोर को मैं बाहर निकालता हूँ, ये इस सिक्सटीन के साथ कट हो जाएगा, ये बन जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, तो ये फाइनली आ जाएगा one divide by four e power minus three t, और अंदर क्या बचेगा sine sorry t sine two t, which is the inverse Laplace of this function, ठीक है। तो अगर हम इस फंक्शन में लाप्लास लगाए हमें वापस ये वाली फंक्शन मिलेगी, ठीक है। तो I hope आपको समझ आया होगा, यहाँ पे कुछ किया ही नहीं हमने, बस हमें ध्यान रखना है कि convolution theorem से हम कैसे एफ ऑफ टी और F of F of T और जी ऑफ टी निकालते हैं, ठीक है, बस इतना ही ध्यान रखना है। बाकी हमने जो आइडेंटिटीज यहाँ पे यूज़ की मैंने आपको बताया, साइन ए कॉस बी कितना होता है, ठीक है, two sine A cos B कितना होता है, sine A plus B minus sine A minus B, वो हमने यहाँ पे यूज़ किया, और बाकी सब सिंपल ही था, ठीक है। यहाँ पे क्या मेजर डिफरेंस है, यहाँ पे यहाँ पे हम पार्शियली फैक्टराइज नहीं करते, ठीक है, सिंपली एक मतलब आइडेंटिटी यूज़ करते हैं हम, उसके थ्रू ही हम इसका Laplace inverse निकालते हैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thank you.